गुद मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम स्वर्के ओ, औ, अं, अ करेंगे तो आईए इसको लिखते कैसे हैं? सीखते हैं तो आपने सबसे पहले जैसे अ लिखते हैं आपने वैसे लिखना है इसको और फिर स्टेंडिंग लाइन उपर इसके मात्रा गोल सी एक डंडी सी बनाने हैं, ध्यान से देखिए और फिर लाइन पर, एक बार फिर अ लिखा हमने अ लिखने के बार हमने स्टेंडिंग लाइन लगाई और इसके ऊपर एक गोल सी लाइन लगाकर टच कर दे अब हमने ओ, ओ लिखने हैं, हमने ओ के तरह ही लिखा, अ लिखने के बाद एक मात्रा डाली, फिर दूसरी ये ओ बन गया एक बार फिर देखिए, अ बनाने के बार हमने स्टेंडिंग लाइन लगाई और उपर दो डंडियां लगाकर गोल सी ओ मात्रा बनाई और ये नीचे तक टच होगी और उपर गोलाई, फिर गोलाई हो जाए, अब हमने लिखना है अंग, अ बनाया और उसके उपर एक बिंदी लगा दी, ये हमारा बन गया अंग फिर देखिए, अ बनाने के बार उपर बिंदी, अंग अंगूर अब हम अ, इसकी अवाज आती है अ, अ बनाने के बाद उपर लाईन लगा दी, और साइड में दो बिंदिया लगा दी, इसकी साउंड है अ एक बार फिर देखिए, कैसे लिखा है अ बनाने के बाद उपर लाईन और दो बिंदू और नीचे इसको लाईन तक टच करना है अब हम ओ, आ, अंग, अ की पिक्चर्स की तरफ ध्यान देंगे ओ, ओधनी, ओ, ओखली, ओ, ओशधी, ओ, ओजार, अब है अंग, अंडा, अंग, अंगूर, अंग, अंगूर्थी, फिर है अः, प्रात्था अब आपने पिक्चर्स ट्रॉ करने के बाद ओ, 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 अंग, अ की फॉर्मेशन एक पूरे पेज पर इस तरह से लिखनी है